दोस्तों, स्मार्टफोन का जमाना है और सबी चीजों के लिए अप्लिकेशन अवेलेबल हैं चाहे आपको खाना ओर्डर करना हो, शॉपिंग करनी हो, या फिर गॉल्फिन बनानी हो आपको बता है कि आपकी अप्लिकेशन यूज़ करने से कंपनियां लाको करोरो कमा रही है तो आप खुद का भी अप्लिकेशन क्रियेट कर सकते हैं, उसे प्ले स्टोर, आइट्यून वगरा पे अपलोड करके अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं आप खुद का स्टोर क्रियेट कर सकते हैं, फुड ओडर, देटिंग, चाटिंग, उसके बाद फिटनेस, रियल इस्टेट, किसी भी तरह के अप्लिकेशन क्रियेट कर सकते हैं अगर आपका अपना खुद का वीब साइट हैं, तो आप उस वीब साइट को भी अप्लिकेशन में कनवर्ट कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल फ्री, बिगएर किसी कोडिंग नॉलज़ के कैसी? चलिए जानते हैं ओकी गाईज, तो आपको आना है AppyPie.com के ओपर यहाँ पर आपको AppyPie से लेटिड काफी सारे इंफोर्मेशन मिल जाएंगी ऐसे तो बहुत सारे आप बिल्डर हैं, लेकिन AppyPie, Ease of Use and Value of Money की वज़ज़ से नमबर वान है, मैं आपको बिता दूँ नाइक, The Great Khali, DJ Akeel, Indian Embassy, The Scott Group, Lorient, Shri Lanka Cricket, Decathlon, Deloitte और भी बहुत सारे कंपनी हैं, जो AppyPie से बनी हुए आप्लिकेशन यूज़ कर रही हैं खैर चलिए, App Macking स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने आप्लिकेशन का नाम डालना है जो भी आप अपने आप्लिकेशन का नाम रखना चाहते हैं और उसके बाद आपको यहाँ से कैट्गरी चूज़ करने ही काफी सारी कैट्गरी दी हुई है तो आप सिंपली क्लिक करके चूज़ कर सकते हैं Business, यहाँ पर आप प्रिव्यू चेंज़ कर सकते हैं मतलब स्मार्टफोन के अकॉर्डिंग, आंड्रोइड स्मार्टफोन, उसके साथ ही जो है iOS, Blackberry और Windows Options भी आपको यहाँ पर बिल जाते हैं And then next अगर आपका कोई Facebook पेज है तो आप उसका User ID यहाँ पर डाल सकते हैं यहाँ पर सिंपली आप स्किप भी कर सकते हैं Next And यहाँ पर आपको डिजाइन चूज करना है कि आपका आपका आप्लिकेशन है वह किस तरीकी का दिखेगा तो आप यहाँ से ले आउट चूज कर सकते हैं For example मैं यह ले आउट चूज कर रहा हूँ मेरा जो आप्लिकेशन है वह कुछ इस तरीके से दिखेगा Next अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा काम करना है Business के कॉर्डिंग यहाँ पर इसने जो है कुछ आप्शन्स और इंकलूड कर दिये हैं हमारे आप्लिकेशन में इन में से हम किसी को भी एडिट कर सकते हैं जैसे कि अबाउट असे इसके उपर मैंने क्लिक किया और यहाँ पर हमारे पास जो है एडिटिंग क्यों आप्शन्स आगए यहां पर जो भी हम चाहें वो यहां पर हम लिख सकते हैं, edit कर सकते हैं, अपने according इससे customize कर सकते हैं जो भी customization करनी हो आप यहां पर easily customize कर सकते हैं यहां पर कुछ option हमारे पास मिल जाते हैं, you know delete का, अगर आप इस application को, इस feature को about us को delete करना चाहते हैं कर सकते हैं आप जो हैं अब आउस में लॉग इनेबल करना चाहते हैं तो आप यहां से लॉग इनेबल कर सकते हैं वैसे यहां पर हाइट कर सकते हैं यहां पर यहां पर वीप साइट है और दूसरे ओप्शन्स यहां पर आपको बेल जाते हैं जैसे कि यहां पर ट्विटर है म में आड करने हो तो simply add में चाहिए और यहां पर आपके पार जो है काफी सारे options है जैसे suggested में store है store add करना हो dictionary add करना हो e-commerce है काफी सारे options आपको मिल जाते हैं वैसे social है facebook, twitter, linkedin या पर poll, chat, messenger कुछ भी add करना हो आप directly यहां से add कर सकते हैं अब जैसे मैं यहां पर जो है ट्यूटर add कर देता हूं और यहां पर जो भी user ID है मैं वह यहां पर डाल देता हूं ओके और उसके साथ ही यहां पर और भी बहुत सारे options आपको मिल जाते है तो अब चलिए यहां पर हम लोग जो है अपने application को प्रिविव करके देख लेते हैं जैसे कि about us है इसके उपर हम लोग क्लिक करेंगे हम live यहां पर प्रिविव भी कर सकते हैं अपने website को photos वगरा को जो है वह देख सकते हैं इसने automatically देखिया आज है Facebook की सारी photos को जो है निकाल लिया है तो हम यहां पर live प्रिविव करके भी देख सकते हैं कि हमारा application जो है वो कैसा दिखेगा यहां पर नीचे आपको option मिल जाता है system page का आप जो है अपने application के उपर जो है login एनेबल कर सकते हैं जैसे कि यहां पर apply global login जैसे आपका application होगा पहले login करना पड़ेगा उसके ब background वगर चींज करना हो आप अपना खुद का जो है background अगर जाते हैं तो भी आप一樣 से डाल सकते हैं उसके साथ ही जो है आप IP icon भगर Azis जो है आप्लिकेशन रेडी हो जाए तो आप सेव एंद कंटिनीव के पर क्लिक किजिए और फाइनली यहां पर आपको जो है साइन अप करना है यहां पर लॉग इन करना है और फेस्बुक गूगल का भी यूज करके यहां पर साइन इन कर सकते हैं अगर आप प्रिमियम फीचर्स का मसा लेना चाहते हैं बहुत सारे ओप्शन इसमें आपको मिल जाएंगे तो आप जो है प्री प्लान यूज कर सकते हैं मैं यहां पर फ्री प्लान यूज करूंगा और फाइनली हमारे आप बिल्दिंग का जो प्रॉसस है वो स्टार्ट हो ग लिए हम यहां पर पीर यतिंग की hemseche approach के ये ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं मैं यहां पर qr-coast का यूज करूंगा आपको बधा होगा कि अगर आप उल्व रंख करते हैं तो आपको जो हैं तो सब्सक्राइब करना होẸं और उससे लेचे जो भी options हैं, वो सारे options यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, जैसे कि आपको edit करना हो, download करना हो, notification है, monetization है, analytics है, और भी बहुत सारे options यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, तो future में अगर आपको अपने application में changes करने हो, तो आप simply dashboard में आ सकते हैं, और वहाँ से जो भी changes करने हो, modification करने हो, यहाँ पर देखना हो, वो चीज़े आप यहाँ से देख सकते हैं, कर सकते हैं, अब दूस्तों यह है हमारा application जो कि हमने अभी अभी create किया है, यहाँ पर वही सारे options जो है, आपको देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर जो है, मोर में अगर हम लोग जाते हैं, और अभी जो दूसरे option है, उनको हम लोग access करके देख लेते हैं, यह है हमारा website, और देख सकते हैं, कि responsive website है, तो काफी अच्छे से जो है, यहाँ पर आ गया, तो काफी simple था application क्रिएर करना, अगर आपका कोई सवाल है, तो आप हमसे comment section में पूछ सकते हैं, इस वीडियो को like जरूर कीजिए, share जरूर कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारे इस channel को subscribe नहीं किया है, तो यहाँ पर click करके subscribe कर लिजे, यह है हमारी कुछ और वीडियो, जिसे आप screen के उपर click करके दे करके जरूर के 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 जरूर झाल झाल